लोकसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी ने दावा किया कि सरकार उनके खिलाफ ईडी की कार्रवाई की तैयारी कर रही है। राहुल के इस दावे के बाद सत्तारूढ़ BJP और विपक्षी गुट इंडिया के बीच जमकर वार पलटवार शुरू हो गया। शिवसेना उद्धव बाला साहेब गुट की सांसद प्रियंका चतुर्वेदी ने कहा कि अगर ईडी ऐसी कोई योजना बना रही है तो विपक्षी गुट इंडिया राहुल गांधी के साथ खड़ा है।
भारतीय जनता पार्टी तिलमिलाई हुई है, घबराई हुई है, इसलिए वो इस तरीके के हथकंडे अपना रही है। आज तक जो भी जो भी एमपीज़ को या ऑपोजिशन लीडर्स को इन्होंने अरेस्ट किया है, उनके पास ना सत्य है ना तथ्य है। आज तक अरविंद केजरीवाल जी हों, मनीष सिसोदिया हों या सत्येंद्र जैन हों, संजय राउत जी हों, हेमंत सोरेन जी हों, संजय सिंह हों, उन्हीं विपक्षी नेताओं को घेरने का काम किया है जो प्रखरता से उनके उनके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं। शर्मनाक है और अगर इस तरीके के काम होगा कि ईडी अगर उनके दरवाजे खटखटाएगी, हम सब इंडिया अलायंस के पार्टनर्स उसको पुरजोर तरीके से उसका विरोध करेंगे।
आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली के मंत्री गोपाल राय ने कहा कि अगर राहुल गांधी का दावा सच है तो पूरा विपक्ष सत्ता पक्ष के खिलाफ मजबूती से खड़ा होगा।
अगर देश के विपक्ष के नेता राहुल गांधी जी के ऊपर अगर छापेमारी के लिए अगर सोचा जा रहा है तो ये इस बात को दिखा रहा है कि भाजपा इस देश में तानाशाही को स्थापित करने की जिद पर अड़ी है। लेकिन भाजपा अगर ये सोचती है कि चुनाव पाँच साल बाद है, इसलिए फिर हम सरकारी, हम सरकार हमारी बन गई, हम कुछ भी करेंगे, तो अगर वो तानाशाही के जिद पे रहेगी तो संघर्ष के लिए विपक्ष एकजुट होकर के आगे बढ़ेगा।
दूसरी ओर BJP नेताओं ने कहा कि राहुल गांधी ईडी से डरते हैं क्योंकि वे जानते हैं कि वे दोषी हैं।
देखिए साफ साफ दिखाई देता है चोर की दाढ़ी में तिनका। कहीं ना कहीं कुछ अपराध किए हुए हैं। पहले भी दोनों माँ बेटे पाँच हजार करोड़ के घोटाले की जमानत पे छूटे हुए हैं। पहले ही अनेकों ने घोटालों के अंदर ये लिप्त पाए गए हैं और इस कारण से लगता है इनको डर वाजिब है, उनका डर बना रहना, कोई गलत काम किए हैं।
केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने पूछा कि राहुल गांधी को सदन के अंदर बताना चाहिए कि उन्हें किस अधिकारी का फोन आया है।
देश का दुर्भाग्य है कि ऐसा लुच्चा झुट्ठा एलओपी हुआ है, सदन में आके बोलना चाहिए। वो बताएँ कि कौन व्यक्ति उनको फोन किया है। ये शर्मिंदित हैं जो अनुराग ठाकुर ने इनसे पूछा, अभी तक देश को नहीं बता पाए हैं, अनुराग ठाकुर के प्रश्नों का जवाब नहीं दे पाए हैं। शर्मिंदित होकर के नया नैरेटिव, ये झूठ की खेती करते हैं। इससे बड़ा दुर्भाग्य भारत का कुछ नहीं।
शुक्रवार सुबह लोकसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर दावा किया था कि संसद में उनके हाल ही में चक्रव्यूह वाले भाषण के बाद उनके खिलाफ ईडी की छापेमारी की सरकार योजना बना रही है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।